Hello everyone and welcome back to Sai Baba Infotech. तो सिंप्लीफिकेशन का नया वीडियो लेकर आ गए हम, और आज का जो सिंप्लीफिकेशन है वो Percentage table पर बेस्ड होगा। नाउ जब हम बात करते हैं सिंप्लीफिकेशन की, तो बहुत सारे एग्जाम जैसे कि ibps हो गया या ssc हो गया, एसबीआई हो गया, ऐसे बहुत सारे एग्जाम होते हैं जिनका ये बेसिक होता है, और Percentage table एक बहुत बड़ा रोल प्ले करता है। जब कभी भी आप ibps के सिंप्लीफिकेशन क्वेश्चन या ssc के जो सिंप्लीफिकेशन क्वेश्चन आते हैं, तो वहां पर बहुत इंपॉर्टेंट है कि आपको Percentage table पता होना चाहिए, क्योंकि Percentage table आपकी कई सारी चीजों को सरल कर देता है, कई सारे कॉम्प्लेक्स जो कैलकुलेशन होते हैं उनको इजी कर देता है। तो आज हमारा पूरा वीडियो इसी पर बेस्ड होगा। इसके अलावा इसके पहले मैंने सिंप्लीफिकेशन के दो वीडियो ऑलरेडी अपलोड कर दिए हैं, जिसमें हमने ये देखा था कि फ्रैक्शन बेस्ड अगर क्वेश्चन आते हैं तो वो कैसे सॉल्व होंगे। उसके अलावा अगर जो पावर वाले जो क्वेश्चन होते हैं जो जनरली देखने को मिलते हैं एग्जाम्स में, वो कैसे सॉल्व होते हैं। तो आज पूरा का पूरा ये वीडियो Percentage table पर रहेगा, तो इस वीडियो के अंत तक हमारे साथ बने रहिए, काफी कुछ आपको यहाँ पे सीखने को मिलेगा। चलिए शुरू करते हैं। मान लीजिए अगर क्वेश्चन आपको कुछ इस फॉर्म में दिया है कि 33 1/3% ऑफ 939, इस फॉर्म में क्वेश्चन दिया है। या मान लीजिए क्वेश्चन आपका आया है 14 2/7% ऑफ 480, कुछ इस फॉर्म में क्वेश्चन दिया है मान लीजिए। या मान लीजिए क्वेश्चन है इस फॉर्म में 28.56% ऑफ 5656, कुछ इस फॉर्म में क्वेश्चन दिया है। तो आप सॉल्व कैसे करेंगे? अब यहां पर ऐसा तो है नहीं कि आप इसको पूरा अगर आप सॉल्व करने बैठेंगे तो ये हो जाएगा आपका 100 बाई 3% ऑफ 939, या फिर आप इसको ऐसे भी लिख सकते हैं 33.33% ऐसे भी लिख सकते हैं। बट यहां पर हमारी जो अप्रोच रहेगी वो ये रहेगी कि हम जितने भी ये परसेंटेज दिए हुए हैं इसको कन्वर्ट कर लें हम एक फ्रैक्शन में, इसको कन्वर्ट कर लें हम एक फ्रैक्शन में। तो परसेंटेज वाली वैल्यू को फ्रैक्शन में कन्वर्ट करना ही Percentage table का काम है। तो पहले हम इस क्वेश्चन को सॉल्व करने से पहले हम ये देखेंगे कि Percentage table होता क्या है और ये काम कैसे करता है। तो आइए Percentage table देखते हैं। देखिए, जैसे मान लेते हैं 100% दिया है, ये एक परसेंटेज वाली वैल्यू है, परसेंट वाली वैल्यू है। इसकी जो फ्रैक्शनल वैल्यू होगी वो क्या होगी? 100% मतलब होता है 100 बाई 100, यानी कि ये हो जाएगा 1, यानी कि 100% की फ्रैक्शनल वैल्यू होती है 1। अब अगर मैं इसी का हाफ कर दूं मान लीजिए तो कितना आ जाएगा बताइए? 50% आ जाएगा। 50% मतलब कितना होगा बताइए? 50 बाई 100, यानी कि 1 बाई 2, यानी कि 50% की फ्रैक्शनल वैल्यू क्या होगी बताइए? 1 बाई 2। ऐसे ही जैसे अभी आपने 100% को 2 से डिवाइड किया तो कितना आया? 50% आया। 100% को आप 3 से डिवाइड करिए तो कितना आएगा?
33.33%। जब आप 100% को 3 से डिवाइड करेंगे तो आपका 33.33% आएगा, या 33.33% डायरेक्ट भी आप लिख सकते हैं। तो इसकी फ्रैक्शन वैल्यू क्या होगी देखिए, जब आपने 2 से डिवाइड किया तो कितना है वन बाई टू, जब आप 3 से डिवाइड करेंगे तो कितना आएगा आपका वन बाई थ्री। वैसे ही 25%, 25% की फ्रैक्शन वैल्यू क्या होगी बताइए, वन बाई फोर, पच्चीस बटे सौ, पच्चीस बटे सौ कितना आएगा एक बटे चार। वैसे ही इसका कितना आएगा एक बटे तीन। उसके बाद आप डिवाइड बाय टू किया, डिवाइड बाय थ्री किया, डिवाइड बाय फोर किया, आप क्या करेंगे डिवाइड बाय फाइव, यानी कि बीस परसेंट की बात हो रही है। बीस परसेंट कितना होता है बताइए, एक बटे पांच। फिर बात करें किसकी, छह यानी कि sixteen point six six percent की, इसकी कितनी होती है एक बटे छह। ये आपको याद करना पड़ेगा। याद करने से आपको यह फायदा होगा कि काफी कुछ चीजें आपको एग्जाम में इजी हो जाएंगी। अगला देखते हैं, ये हो गया। अगला देखते हैं सेवन, सेवन यानी कि आपका हो जाएगा 14.28% और इसकी फ्रैक्शन वैल्यू होती है वन बाई सेवन। हंड्रेड परसेंट को जब आप डिवाइड करेंगे किससे, सेवन से, तो 14.28% आएगा। इसके बहुत सारे एप्लीकेशन भी आगे हैं। फिर 8 बहुत ही फेमस है, साढ़े बारह परसेंट, और साढ़े बारह परसेंट की की फ्रैक्शन वैल्यू होती है एक बटे आठ। फिर अगर बात करें 9 की, यानी कि इलेवन पॉइंट इलेवन परसेंट की, तो ये हो जाएगा आपका एक बटे नौ। फिर आता है आपका दस परसेंट, और दस परसेंट होता है आपका एक बटे दस। फिर आता है आपका डिवाइड बाय करेंगे हम क्या, इलेवन, यानी कि नाइन पॉइंट जीरो नाइन परसेंट, इसका हो जाएगा एक बटे ग्यारह, एक बटे ग्यारह। देखिए जैसे जैसे आ, हम वैल्यू बढ़ाते जा रहे हैं हमको फ्रैक्शन वैल्यू थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स मिलती जा रही है। इसके बाद आएगा आपका eight point three three percent, eight point three three percent की फ्रैक्शन वैल्यू क्या होती है एक बटे बारह। ऐसे करके आप एक बटे पंद्रह तक निकाल सकते हैं, आपको एग्जाम में काफी काम आएंगे ये। आप सभी इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए क्योंकि आगे चल के हम इसका यूज करेंगे। चलिए अब देखते हैं इसके एप्लीकेशन। अब मान लीजिए 37.5% दिया है, 37.5% दिया है, ऑफ, ऑफ दिया है आपको मान लीजिए 864। तो अब ये कैसे सॉल्व होगा, तो देखिए हमको पता है कि साढ़े बारह परसेंट कितना होता है बताइए, एक बटे आठ होता है। साढ़े बारह परसेंट की फ्रैक्शन वैल्यू कितनी होती है, एक बटे आठ होती है। अगर मुझे इसको साढ़े सैंतीस बनाना है तो यहां पर करूंगा मैं इंटू थ्री, तो यहां पर भी करूंगा इंटू थ्री।
मतलब कि साढ़े बारह परसेंट को अगर मुझे साढ़े सैंतीस परसेंट बनाना है तो कितना करना पड़ेगा मुझे, यहां पे इंटू तीन, तो यहां पे कितना हो जाएगा इंटू तीन, यानी कि साढ़े सैंतीस परसेंट की फ्रैक्शन वैल्यू कितनी होती है तीन बटे आठ। याद रखिएगा ये प्रैक्टिस की चीज है, आप जितनी ज्यादा प्रैक्टिस करेंगे Percentage Table की उतना ही ज्यादा आपको नए नए परसेंट और उनकी फ्रैक्शन वैल्यू याद हो जाएगी। प्रैक्टिस बहुत जरूरी है। और यदि आपको खास तौर से banking की बात करूं, ssc की बात करूं और बाकी जो भी एग्जाम है, यदि आपको वो निकालना है तो आपको प्रैक्टिस सबसे ज्यादा करनी ही पड़ेगी। प्रैक्टिस का कोई भी अल्टरनेट नहीं है, कोई भी शॉर्ट ट्रिक नहीं है, प्रैक्टिस तो करनी ही पड़ेगी, तभी सिलेक्शन होगा। साढ़े सैंतीस परसेंट बराबर होता है तीन बटे आठ। अब एक चीज बताइए, ये पूरा सॉल्व करना सरल है कि इसकी जगह तीन बटे आठ रखना? ऑब्वियस सी बात है तीन बटे आठ रखना। तो आप यहां पर तीन बटे आठ इंटू कितना कर देंगे एट सिक्सटी फोर, ये कट जाएगा आपका एट, और जब इसको आप मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आ जाएगा आपका तीन सौ चौबीस, सौ चाहे तीन सौ आठ त्रिक चौबीस, तीन सौ चौबीस। तो इजी हो गया ये, यहां पर ये इजी हो गया। अब मान लीजिए अगर 62.5% ऑफ दिया है, मान लीजिए हम्म, कोई और वैल्यू ले लेते हैं, 1696 ले लेते हैं मान लीजिए। अगेन साढ़े बारह के टेबल में आएगा ये, कैसे देखिए साढ़े बारह चौको कितना होता है पचास परसेंट, साढ़े बारह चौको कितना होता है पचास परसेंट, तो साढ़े बारह पंचे कितना होगा साढ़े बासठ परसेंट होगा। आप करके देख लीजिएगा। यानी कि अगर 62.5% की वैल्यू मुझे निकालनी है तो यहां पर 62.5% है, किससे मल्टीप्लाई करना पड़ेगा मुझे पांच से, तो यहां पर कितना आ जाएगा आपका पांच आएगा, पांच बटे आठ। तो इसकी जगह आप सीधे क्या लिखेंगे पांच बटे आठ गुणे सोलह सौ छियानवे, आठ से कट कर दीजिए, आठ दूनी सोलह, फिर आठ एकम आठ, आठ दूनी सोलह, दो सौ बारह आ गया। अब दो सौ बारह का मल्टीप्लाई आपको किससे कराना है पांच से कराना है। दो सौ बारह का मल्टीप्लाई आपको पांच से कराना है तो कितना हो जाएगा बताइए। इसको ना आप ऐसे इजीली लिख सकते हैं दो सौ प्लस बारह गुणे पांच है ये। तो देखिए दो सौ पंचे कितना हो जाएगा एक हजार, और बारह पंचे कितना हो जाएगा साठ, तो एक हजार साठ आप इसको लिख सकते हैं। चलिए एक और एग्जांपल ले लेते हैं। ये कुछ क्वेश्चन लिए हैं हमने यहाँ पे, और चलिए इनको देखते हैं कैसे इनको Percentage Table से हम सॉल्व करेंगे। अब देखिए क्वेश्चन दिया है यहाँ पे 44.44%, प्रैक्टिस वाली चीज है। देखिए हमको पता है कि 11.11% कितना होता है, एक बटे नौ होता है। अब आप बताइए अगर इसको 44 बनाना है तो किससे मल्टीप्लाई करेंगे आप चार से, तो यहां पर भी किससे मल्टीप्लाई करेंगे चार से, यहां पर कितना आ जाएगा बताइए चार बटे नौ। एक और दिया यहाँ पे 77.77%, तो देख कर समझ में आ जाना चाहिए। देखिए ये 11.11 का टेबल है, 11.11 का टेबल है, ये अगर चार बार में जाएगा तो ये कितनी बार में जाएगा सात बार में, तो 77.77% का कितना हो जाएगा बताइए सात बटे नौ हो जाएगा। अगर 88.88% दिया होता ऑब्वियस सी बात है कितना हो जाता है यहाँ पे एट अपॉन नाइन हो जाता। ठीक है, ये तो होगी बात इसकी। इसके अलावा यहां पर दिया है राइट, वन अपॉन नाइन परसेंट, यानी ग्यारह से एक बटे नौ परसेंट। ये भी यही चीज है, ये भी क्या है, ग्यारह दशमलव ग्यारह परसेंट ही है ये भी। तो इसकी वैल्यू हम सभी जानते हैं, इसकी वैल्यू कितनी है, एक बटे नौ है। तो पहले ये तीनों सॉल्व करते हैं, अब तो ओरली हो जाएगा सॉल्व। बताइए कितना होगा, ये 44.44% है, दिमाग में कैलकुलेट करिए कितना हो जाएगा, चार बटे नौ, नौ से कितनी बार में जाएगा ये बताइए, नौ आठ बहत्तर, नौ एक कम नौ, ये जाएगा आपका इक्यासी बार में। अगर यहां पर इसकी जगह हम क्या लिख दें, चार बटे नौ लिख दें, तो नौ से तो कट गया इक्यासी बार में, और इक्यासी चौका कितना होगा, चार एक कम चार और चार अट्ठे बत्तीस, तीन सौ चौबीस होगा। आंसर कितना आ गया, तीन सौ चौबीस आ गया, इजिली आ गया, सिंप्लीफिकेशन में काम आएगा आपको। इसको देख लेते हैं, 77.77% की जगह आप क्या लिख सकते हैं बताइए, आप लिख सकते हैं सात बटे नौ, आप लिख सकते हैं सात बटे नौ। जब आप इसको कट करेंगे तो कितना हो जाएगा बताइए, नौ एक कम नौ और नौ आठ बहत्तर और नौ नमा इक्यासी, एक सौ नवासी आ गया, बचा कितना सात, मल्टीप्लाई करा दीजिए, एक सौ नवासी का मल्टीप्लाई आप सात से करेंगे तो जो भी आएगा वो आपका आंसर है। कितना हो जाएगा, सात नहीं तिरसठ हो जाएगा, यहाँ पे छह, फिर सात अट्ठे छप्पन और छह कितना हो जाएगा बासठ, यहाँ पे आ जाएगा छह, और सात एक कम सात और सात और छह तेरह, तेरह सौ तेईस आपका आंसर आ जाएगा। ये वाला आपके लिए छोड़ रहा हूं, आप इसको कर लीजिएगा। अब आता है 14.28%, 14.28%। अब एक चीज बताइए, 14.28% की फ्रैक्शनल वैल्यू क्या है, एक बटे सात, एक बटे सात। आप चाहें तो इसको ऐसे भी लिख सकते हैं, फोर्टीन टू बाई सेवन परसेंट भी लिख सकते हैं इसको, फोर्टीन टू बाई सेवन परसेंट भी इसको लिख सकते हैं, ठीक है। मतलब अगर ये आ जाए, ये आ जाए, एक ही बात है, दोनों की फ्रैक्शन वैल्यू कितनी होगी, वन बाई सेवन। यहां पर आप क्या लिखेंगे बताइए, वन बाई सेवन, और सात से कट जाएगा कहीं, काट के देखिए, सात एक कम सात, उन्नीस बचा सात दूनी चौदह और सात अट्ठे छप्पन, आंसर कितना आ गया आपका एक सौ अट्ठाईस, यानी कि फोर्टीन परसेंट हुई। कितना कॉम्प्लेक्स हो जाता है यदि आप 14.28% को यदि आप पूरा पूरा सॉल्व करते तो कितना कॉम्प्लेक्स हो जाता, सोचिए। पहले आप परसेंटेज हटाते, फिर आप इसको कट करते, इसको कट करते, काफी लेंथी हो जाता। फ्रैक्शन वैल्यू याद होने से ये पता, ये इजी हो जाता है, आपका समय काफी बचता है, क्योंकि एग्जाम में आपको समय बचाना है वहां पे। याद रखिएगा, जो मेहनत आप घर पे कर सकते हो वो आपको वहां पे एग्जाम हॉल में नहीं करनी है, आपको यहां पर ज्यादा मेहनत करनी है और उसका फायदा उठाना है, फायदा लेना है एग्जाम हॉल में। 28.56%, अब आपको पता है कि 48.28 के परसेंट में आता है ये, कि टेबल में आता है ये, तो अगर मुझे इसको 28.56 बनाना है तो इसको किससे मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, 2 से करना पड़ेगा। तो इसकी फ्रैक्शन वैल्यू कितनी हो जाएगी बताइए, टू अपॉन सेवन इंटू कितना हो जाएगा बताइए, 2688, और कट करेंगे तो आपका आंसर आ जाएगा। तो ये था Percentage Table का बेसिक। एक और चीज आपको बता देता हूं, फिर देखेंगे हम क्वेश्चन की तरफ।
चलिए अब कुछ चीजें देख लेते हैं। जैसे मैंने आपको बताया कि जो बेसिक Percentage table था जिसका मैंने आपको स्क्रीनशॉट लेने को कहा था, अब आप उसका टेबल निकाल के देखिए। जैसे साढ़े बारह परसेंट का होता है एक बट्टे आठ, ये हो गया वन जा, इसका टू जा कितना होगा बताइए? इसका टू जा होगा ट्वेंटी फाइव परसेंट, टू जा होगा तो कितना हो जाएगा टू बाई एट, थ्री जा कितना होगा बताइए? थ्री जा हमने निकाला है साढ़े सैंतीस परसेंट, कितना हो गया थ्री बाई एट, फोर जा कितना होता है फोर बाई एट, यानी कि वन बाई टू ऑलरेडी हम जानते हैं। फिर इसका अगर आप, आ, फाइव जा निकालेंगे तो सिक्सटी टू पॉइंट फाइव परसेंट कितना हो जाएगा पांच बटे आठ, ऑलरेडी हम देख चुके हैं। फिर अगर आप इसका, आ, सिक्स जा निकालेंगे तो सिक्स जा कितना हो जाएगा बताइए, पचहत्तर परसेंट हो जाएगा। और पचहत्तर परसेंट मतलब कितना कितना हो जाएगा छह बटे आठ, यानी कि तीन बटे चार। ऑलरेडी पचहत्तर परसेंट का कितना होता है तीन बटे चार होता ही है ऑब्वियस। उसके बाद सेवन जा निकालिए तो एट्टी सेवन पॉइंट फाइव परसेंट काफी ज्यादा पूछा जाता है ये वाला, कितना हो जाएगा सेवन बाई एट। तो आप अच्छा इसके बाद जब आप एट जा जाएंगे तो अगेन आपको क्या मिल जाएगा हंड्रेड परसेंट मिल जाएगा, वन मिल जाएगा। इस तरीके से आप सबके पॉसिबल जितने भी हो सकते हैं Percentage table के जितने भी वेरिएशन हो सकते हैं निकाल सकते हैं। जैसे ऑलरेडी आपको मैंने इलेवन पॉइंट इलेवन परसेंट का बताया है, टू जा कितना होगा ट्वेंटी टू पॉइंट टू टू होगा, थ्री जा कितना होगा थर्टी थ्री पॉइंट थ्री थ्री होगा। वैसे आप ऊपर मल्टीप्लाई कराते जाएंगे, ठीक है। इसके अलावा यदि आ, बात करें आ, बाकी चीजों की, जैसे और किसका निकाला था हमने, नाइन का निकाला था मान लीजिए, नाइन का तो हो चुका ऑलरेडी, हाँ nine point zero nine percent का होता है, one by one upon eleven होता है। इसका भी निकाल सकते हैं। टू जा कितना होगा बताइए, एटीन पॉइंट एटीन परसेंट होगा, कितना हो जाएगा बताइए, ये हो जाएगा आपका टू अपॉन इलेवन हो जाएगा। देखिए कितना कॉम्प्लेक्स है, बट है कितना टू अपॉन इलेवन। थ्री जा करेंगे कितना हो जाएगा twenty seven point twenty seven percent, कितना हो जाएगा बताइए थ्री अपॉन इलेवन हो जाएगा। ऐसे करते करते आप हर चीज को आप हंड्रेड परसेंट तक ले जा सकते हैं। जितनी ज्यादा आप इसकी प्रैक्टिस करेंगे, विश्वास मानिए आपको एग्जाम में उतना ही ज्यादा फायदा होगा। ये था हमारा आज का वीडियो। अगले वीडियो में मैं इससे रिलेटेड क्वेश्चन लेकर आऊंगा और पूरा वीडियो उसी के लिए डेडिकेटेड होगा। ये था Percentage table का बेसिक जो कि हमने देख लिया है। आई होप आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगले टेबल में मैं इसके प्रैक्टिस कराऊंगा, आपको काफी क्वेश्चन लेकर आऊंगा, वो क्वेश्चन भी लेकर आऊंगा जो ऑलरेडी एग्जाम में आ चुके हैं, और रिलेट कराऊंगा आपको यहाँ की क्लास से और जो भी आपका एग्जाम का जो भी पैटर्न होता है उसके हिसाब से। तो सब रिलेट करेंगे, क्वेश्चन की काफी प्रैक्टिस करेंगे। तब तक हमारे साथ बने रहिए। यदि आपको वीडियो पसंद आया तो लाइक करें और दूसरों तक पहुंचाएं, इसे शेयर करें। Thank you so much.